Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope कि अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे वीआईटी वेलोर की। तो इनकी तरफ से नोटिफिकेशंस आए हुए हैं एडमिशन्स के लिए। तो अगर आपको पता हो तो इनके एक तीन कैंपस हैं, हैदराबाद, बैंगलोर एंड आंध्र प्रदेश, मतलब वेलोर। तो आप इनमें से जिसमें इंटरेस्टेड हैं आप देख सकते हैं। तो उनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है जो ओवरऑल वीआईटी की है उसे आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। उसमें आप वन बाय वन और भी कोर्सेज हैं, यूजी, पीजी, पीएचडी सभी हैं, उससे देख सकते हैं। बट जो पीएचडी का कोर्स है वो सिर्फ वीआईटी एपी कैंपस में है, तो इसलिए हम डायरेक्टली इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे ही विजिट करेंगे। तो आपको लिंक सभी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इन केस आप चाहें तो देख सकते हैं। It is V I T A P dot A C dot in. जब आप इस पेज पे विजिट करेंगे तो यहाँ स्क्रॉल डाउन कीजिए तो आपको दिख जाएगा खुद ही यहाँ पे जो भी प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं वो सब, ठीक है। अनाउंसमेंट्स में देखिए फैकल्टी रिक्रूटमेंट है, तो अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो तो आप इसे भी देख सकते हैं। देन यहाँ पे वी I T A P के प्रोग्राम्स हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स वाला ये सेक्शन है जिसमें पीएचडी और एमटेक इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, ठीक। और इसके बाद यहाँ अप्लाई ऑनलाइन वाला सेक्शन, तो जब अप्लाई करना होगा तो इस पर हम ओपन करेंगे यहाँ से, और बाकी जो हमें इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उसके लिए हम इंपॉर्टेंट डेट्स वाला इस सेक्शन को ओपन करेंगे। तो देन ये पेज ओपन होगा, ये पर्टिकुलर पोर्टल ओपन होगा। यहाँ पे आप कुछ डिटेल्स देख सकते हैं। सबसे पहले एप्लीकेशन फ़ी कितनी है, so it is rupees twelve hundred. Application twenty fifth March को ही आया था और जो लास्ट डेट है वो है fourteen of May twenty twenty one, right. उसके बाद अपलोड करने का जो डेट्स हैं, लास्ट डेट, सारे सर्टिफिकेट्स वगैरह, तो वो है fourteen of May twenty twenty one he. Then यहाँ पे और स्क्रॉल डाउन करिए तो यहाँ पे कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होगा, सिर्फ डायरेक्टली इंटरव्यू है सबका। और डेट क्या है तो ट्वेंटी नाइन एंड थर्टी मई है इंटरव्यू की डेट्स। रिजल्ट कब आएगा वो सभी डेट्स हैं, तो आप उसे देख सकते हैं। तो अब हम ये जो इन्फॉर्मेशन ब्रोशर है इसे डाउनलोड करते हैं और देखते हैं। तो यस देखिए ये है information brochure, admission to research programs July twenty twenty one V I T A P, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ओवरव्यू है, आप इसको देख सकते हैं। हम यहाँ प्रोग्राम्स की बात करेंगे तो ये सिर्फ only internal full time I F T category है, दैट इज़ रेगुलर. अगर आपको कैंपस से करना है पीएचडी तो उसके लिए है। कौन कौन से सब्जेक्ट्स या ब्रांचेस में अवेलेबल है तो देखिए सब में येस लिखा है तो अवेलेबल है। हम सब्जेक्ट्स की बात करते हैं और स्कूल्स की, तो स्कूल ऑफ एडवांस साइंसेज में बात करें एस एस में तो मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री है। देन सी एस सी की बात करें तो सी एस सी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। देन मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है। Then A P school of business की बात करें, V I T A P school of business, तो मैनेजमेंट और इकोनॉमिक्स है, लॉ है। And social sciences and humanities की बात करें तो इंग्लिश है और एंथ्रो और सोशोलॉजी है। तो ये वो डिसिप्लिन्स हैं स्पेसिफिक जिनमें अवेलेबल है आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन तो यहाँ पे आप पैटर्न देख सकते हैं। अगर आप इंजीनियरिंग के ब्रांचेस में करना चाहते हैं तो ये है pattern ten plus two plus four plus two, that is tenth, twelfth, then U G, B tech and M tech. Then अगर नॉन इंजीनियरिंग में करना चाहते हैं तो ten two three two, that is ten, then twelfth, then B S C या जो भी आपका मास्टर्स का डिग्री हो, एंड then M S C, ठीक है, या master sorry bachelors and masters, ठीक है, B S C, M S C या B A M A whatever. Then यहाँ पे M tech program, integrated M S program in engineering, biotech में और बाकी नॉन इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग। तो अगर आप इनमें से किसी कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ten plus two plus five के पैटर्न में आपने किया हो अपना जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो, ठीक है। अभी PhD इन इंजीनियरिंग के लिए मास्टर्स डिग्री तो चाहिए, उसमें मार्क्स आपके फर्स्ट क्लास होने चाहिए, that is sixty percent होने चाहिए और ग्रेड्स में six point five, that is C G P I या सी पी आई है तो सिक्स पॉइंट फाइव होना चाहिए, राइट। देन यहाँ पे for all research program it is mandatory that candidate should have studied regular full time and formal education in their previous degree program. So आपने रेगुलर कोर्स किया हो full time U G P G में, अप्लाई तब कीजिएगा। And then M S C computer science, M S C I T and M C A degree holders are not eligible to apply for P H D program. तो आप गाइस अगर आप इनमें से कुछ किया हुआ है, that is M C A, M S C I T, M S C C S, तो आप एलिजिबल नहीं हैं। प्लीज़ आप इंजीनियरिंग सी एस सी में अप्लाई मत कीजिएगा। Then talking about P H D in sciences, same marks है, मास्टर्स में सिक्सटी परसेंट होने चाहिए या six point five C G P A हो। लैंग्वेजेस के लिए मास्टर्स डिग्री में फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स है या सिक्स सी जी पी ए है तो you can apply. Then management के लिए अगेन सिक्सटी परसेंट या six point five C G P A. Then law में सेम सिक्सटी, सॉरी सेम नहीं, फिफ्टी फाइव परसेंट या सिक्स सी जी पी ए है तो you can apply. Then categories और एलिजिबिलिटी क्या है, सो आप में से जो भी वर्क करना चाहे फुल टाइम बेसिस में तो वो अप्लाई कर सकता है। सिलेक्शन प्रोसेस इंटरनेशनल या एन आर आई कैंडिडेट्स के लिए क्या होगा तो वो आप देख सकते हैं। Then minimum period of study आपको पता है थ्री टू सिक्स ईयर्स तक का होता है, आप इसे अच्छे से पढ़ भी सकते हैं। देन सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा, तो कोविड की वजह से जो एंट्रेंस है वो नहीं होगा। सिलेक्शन पीजी के मार्क के बेस पे होगा। देन एसओ जो भी आपका स्टेटमेंट ऑफ रिसर्च प्रपोजल है वो होगा। वेट, यस एसओपी, तो या पीजी मार्क्स एसओपी इनके अकॉर्डिंग होगा और टेम्पलेट जो भी गिवन है उसी पे एसओपी या रिसर्च प्रपोजल जो है वो आप बनाइएगा, उसे अभी हम देख लेंगे। देन यहाँ पे है इंटरव्यू, तो इन तीनों के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। Please upload all PG marks sheets and SOP. जब आप अप्लाई कर रहे होंगे तो please SOP that is जो भी आपका रिसर्च प्रपोजल है उसकी स्टेटमेंट, उसका टेम्पलेट अभी हम देखते हैं, और जो भी पीजी की सारी मार्कशीट्स हैं, ठीक है, सेमेस्टर वाइज और कंसोलिडेटेड, तो आपको सब अपलोड करनी है बिकॉज यही बेसिस है। तो अपेयरिंग है आप तो आई डोंट थिंक आपको अप्लाई करना चाहिए, राइट। अब यहाँ पे टेम्पलेट क्या है रिसर्च प्रपोजल का, तो हम उसे इस पर्टिकुलर लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड करेंगे और देखेंगे। तो हम उसे बाद में देखते हैं, पहले इनकी जो डिटेल्स है बाकी सारी इन्फॉर्मेशन उसको देखते हैं। सो फीस की बात करते हैं, इंटरनल फुल टाइम फीस क्या है। सो कॉशन डिपॉजिट जो वन टाइम होगा it is three thousand and then tuition fee tuition fee जो पर एनम होगी it is forty thousand and thesis की फ़ी होगी टेन थाउजेंड, जो कि आपको थीसिस सबमिट जब करना होगा तब पे करना होगा। Then joining the research program के लिए ये चीज़ें पढ़ लीजिए। रिसर्च फेलोशिप सबको मिलेगी जो एडमिट होंगे, तो अगर आप विदाउट नेट वगैरह क्वालिफाइड हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड मिलेगा। अगर वैलिड गेट स्कोर है परसेंटाइल एटी या उससे अबव तो twenty five thousand per month मिलेगा। एंड अगर आप जे आर एफ वगैरह हैं तो आपको पता है कि जो भी आपकी फंडिंग एजेंसी है जितना उसका अमाउंट है वो आपको मिलेगा, राइट। और ये थ्री इयर्स तक के लिए है, राइट। जो फर्स्ट वाला है इंस्टीट्यूट की तरफ से मिलने वाली फेलोशिप, तो ये सिर्फ थ्री इयर्स के लिए है, एक्सटेंशन लेंगे तो नहीं मिलेगा। अदर इन्फॉर्मेशन में आप देख सकते हैं कि May 2021 course completed students are also eligible. Okay, so लिखा हुआ है दैट यू आर एलिजिबल, तो आप अप्लाई कर सकते हैं मई 2021 में जिनका कोर्स कंप्लीट हो रहा हो, ठीक है। रिजल्ट अवेटेड है, still you can apply. Application fee और ट्यूशन फ़ी रिटर्न नहीं होगी, रिफंड नहीं होगी। देन हॉस्टल वगैरह से रिलेटेड है। और यहाँ पे आपको मिलेगी डिटेल्स कॉन्टैक्ट की, तो ये है ईमेल आईडी, ये है टेलीफोन और ये है व्हाट्सएप नंबर। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, कोई क्वेरी है, कोई इशू है, तो प्लीज़ आप इनसे कॉन्टैक्ट कीजिए और जो भी आप चाहते हैं, मतलब जवाब चाहते हैं, आंसर चाहते हैं, वो आप इनसे मांग सकते हैं। देन डेट्स की बात करें तो fourteen May is the last date, बाकी डेट्स आप पढ़ सकते हैं। सो दैट इज़ इट, ये था पीडीएफ। अब हम एक बार रिसर्च प्रपोजल का ये जो टेम्पलेट है इसे ओपन करते हैं, और हाँ, इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में होगी, तो आप डायरेक्टली उससे भी ओपन कर सकते हैं। तो ये है template for two page research proposal. क्या क्या लिखना है, दो पेज का होगा बस। सो टाइटल है, title and student information and application number. Example भी दिया है, जैसे सपोज़ आप इस पर्टिकुलर फील्ड में चाहते हैं रिसर्च करना, तो आप टाइटल अपना पहले लिखेंगे, that is infrared sensor to measure the hydrocarbon of water, but जो भी आपका टाइटल है वो लिखिएगा। देन यहाँ पे जैसे ये लिखा हुआ है ना नेम और ईमेल, वैसे ही अपना नाम लिखिएगा और अपना ईमेल, प्लीज़ इसे कॉपी मत कीजिएगा। देन सेकेंड में area of research and domain of research लिखना होगा। जैसे आपने ये सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है या इसी के एग्जाम्पल के तौर पे सपोज़ आपका कोई और है जो एरिया रिसर्च, तो आप उसे ऐड करेंगे, लिखेंगे। जैसे यहाँ न्यूक्लियर फिजिक्स और डोमेन में रेडिएशन इंड्यूस्ड ल्यूमिनेसेंस लिखा हुआ है। देन ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसमें लिखते क्या है, यही लिखते हैं कि you know short clear description कि आप प्रपोज वर्क करना चाह रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं, इसका एक क्लियर डिस्क्रिप्शन हो। यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा है तो आप ऐसे ही स्टार्ट कर सकते हैं, you know that the aim of this proposal is to develop a technical prototype. तो ये जो यहाँ पे टाइटल है उसके लिए है, प्लीज़ कॉपी मत कीजिएगा सारे वर्ड्स को, ठीक है। ये सिर्फ एग्जाम्पल है, तो कुछ चीज़ें आप you know उससे इन मतलब मोटिवेट मोटिवेट नहीं बट आप इसे देख सके आइडिया ले सकते हैं। Idea is a right word तो आप आइडिया ले लीजिए बट प्लीज़ कॉपी मत कीजिएगा। देन यहाँ बैकग्राउंड और शॉर्ट डिस्क्रिप्शन तो like why are you doing it क्यों रिसर्च करना है और स्पेसिफिकली इन दो क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं। ज़रूरी नहीं कि आप क्वेश्चन लिखें और फिर आंसर लिखें बट हाँ आप प्रॉब्लम एंड सोल्यूशन करके लिख भी सकते हैं नो इश्यूज़ तो it depends upon you right तो क्या प्रॉब्लम्स हैं जो आप सॉल्व करना चाहते हैं एंड क्या सोल्यूशन ऑलरेडी अवेलेबल है या ऐसी चीज़ें आपको डिस्क्राइब करनी है। देन आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आपके प्रोजेक्ट से क्या रिजल्ट आएगा, तो एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स भी आप बता सकते हैं, बता सकते नहीं, आपको बताना है। And then last is references. Then ये है seven turn it turn it in similarity, तो ये आपको नहीं है, जो भी आपका स्कूल ऑफिस है वो करेगा। आपको ये सिक्स पॉइंट्स के अंडर टेम्पलेट है ये, और यही आपका रिसर्च प्रपोजल होगा। इन्हीं टाइटल या हेडिंग्स के अंडर आपको रिसर्च प्रपोजल लिखना होगा, ठीक है। तो यस, ये थी इन्फॉर्मेशन, जो भी रिक्वायर्ड लिंक्स हैं वो आपको सभी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। And yes, that is it for today. Thank you so much.